हलो दोस्तों मेरा नाम विशेस मलिक है इस वीडियो में हम लोग router के telnet password को कैसे remove करते हैं ये discuss करने वाले हैं देखें router के telnet password को remove करने के लिए सबसे पहले आप router पर चलिए और सबसे पहले आप enable command यूज करते हैं user mode से privilege mode में जाने के लिए यहां पर हमें एक बार ठीक है यहां पर just हमने इस router पर console password भी apply किया हुआ है तो user mode से privilege mode में जाने के लिए हमें console password यहां पर confirm करना पड़ता है अब check करने के लिए कि क्या इस router पर telnet password assign किया गया है या नहीं किया गया है इसके लिए हम लोग command यूज करते हैं show space running-config type करके just enter की press कीजिए यहां पर देख सकते हैं यहां पर आपको console password show कर रहा है और यहां पर आप देख सकते हैं telnet password आपको show कर रहा है अब इस password को अगर आप remove करना चाहते हैं तो उसके लिए हम लोग हमें सबसे पहले configure mode में चलना होगा with the help of configure terminal command type करके just enter की press कीजिए यह देखी configure mode में हम लोग आ चुके हैं इसके बाद हम लोग यहां पर command यूज करेंगे line vty 0 space 4 enter और यहां पर just एक simple सी command हम लोग यूज करते हैं no password type करके just enter की press कर दीजिए देखी command जो है वो successfully run हो चुकी है control z कीजिए इसके बाद चाहे तो आप confirm करने के लिए कि telnet password remove हुआ है या नहीं हुआ है तो इसके लिए हम लोग एक another command भी use कर सकते हैं show space running-config जिसके थो हम लोग यह check कर सकते हैं कि password remove हुआ है या नहीं हुआ है telnet password तो show space running-config यह देख सकते हैं अभी console password तो as it is है but telnet password remove हुआ है या नहीं हुआ है यह देख सकते हैं दोस्तों आप यहां से आप confirm कर सकते हैं कि telnet password जो है router से remove हो चुगा है तो इस तरह दोस्तों हम लोग किसी भी router के telnet password को remove कर सकते हैं कर दोस्तों हansen है अपनूarा सकते हैं यहां सि कोर सकते हैं झाल झाल